हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study IAS N PCS पे। और यहाँ पे हम आज बात करने वाली है फ्रेंड्स, देखिए आंसर की आ चुकी हैं, प्रोविजनल आंसर की आई है, मैंने उसके लिए बना दिया था वीडियो, ठीक है, कि कैसे आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि अगर देखा जाए कि जो अभी पेपर का जो पैटर्न है, जो इस समय जो पेपर आया है, है ना, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि कट ऑफ जो है वो कम जाएगी, क्यों जाएगी, कैसे जाएगी, और इसके बारे में हम बात करेंगे। और बाकी जो अभी प्रिपरेशन आपको करनी है और जो अपकमिंग एग्जामिनेशन की जो वेट चल रहा है, जिसमें कि 2021 का दिसंबर का और 2022 का, तो दोनों ही पेपर के बारे में भी हम बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिन तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचनी चाहिए उन लोगों तक ज़रूर पहुँच पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जहाँ तक अभी देखा गया है, जो पेपर वन का जो इसके अंदर जितने भी एग्जाम हुए हैं उन सभी शिफ्ट में एक ही सेम प्रॉब्लम देखने के लिए आई है। और वो प्रॉब्लम जैसे जैसे शिफ्ट फेज़ वाइज, जो मैंने कहा था phase one, phase two, phase three, जैसे जैसे एग्जाम्स हुए तो उसमें सभी फेजेस में ये देखने में आया है कि जो पेपर वन है उसमें लिंक क्वेश्चन पूछे गए, मतलब वो इस तरीके से पूछे गए कि जो अगर सपोज आपने किसी आ, मतलब एजुकेशन पॉलिसी या किसी के भी ऊपर जैसे आपने कोई क्वेश्चन प्रिपेयर किया हुआ था, तो पहले वो क्या होता था, डायरेक्ट होता था या फिर मैच करके होता था या फिर असर्शन रीजनिंग होता था। आए आपकी इसी पैटर्न में थे, बट जो क्वेश्चन थे वो एक अलग ही डायगोनल उसमें वे में पूछे गए थे, उनका पूछने का पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट था। वो वो क्वेश्चन नहीं पूछा गया था जो जिस पैटर्न पे अभी तक क्वेश्चन इतने सालों से पूछे गए थे। पहली बात ये। दूसरी बात, क्वेश्चंस के अंदर एनालिटिकल टाइम जो देखा गया वो बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मतलब इतना टाइम सफिशिएंट नहीं था पेपर टू के साथ में पेपर वन को आप कंप्लीट कर पाए, या तो पेपर वन आप अच्छे से कर सकते थे या फिर अपना पेपर टू अच्छे से कर सकते थे। जिन लोगों ने पेपर वन शुरू में लिया उनका पेपर टू पे फ़र्क पड़ा है, और जिन बच्चों ने, हम ये पूरा एनालिसिस के साथ बता रहे हैं, तो आप ये मान के चलिएगा, विश्वास करिएगा, काफ़ी सारे स्टूडेंट के साथ में ये प्रॉब्लम हुई है। आप अकेले नहीं हैं। अगर आप होप छोड़ रहे हैं या आप पढ़ाई छोड़ रहे हैं या इस समय आप फ्रस्ट्रेटेड हैं अपने मार्क्स देख करके, आंसर की देख करके, तो यकीन मानिएगा guys, you are not alone, because बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं गाइज, क्योंकि पेपर वन था ही ऐसा, जिन्होंने पेपर टू स्टार्ट कर लिया था उनका पेपर वन ऑलमोस्ट ख़राब हुआ है, और जिन्होंने पेपर टू बाद में किया, पेपर वन पहले किया था, उनका पेपर टू आते हुए भी ख़राब हुआ है, because time जो था बहुत ही शॉर्ट था। दूसरी बात, वहाँ पे सेंटर्स में स्टूडेंट्स के संग में बहुत मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई थी। लेकिन यहाँ पे बात हम ये करने वाले हैं कि कट ऑफ का क्या होने वाला है। कट ऑफ देखिए, कट ऑफ कम जाएगी, बट एक्सपेक्ट इतनी कम नहीं कर सकते हैं, because अभी भी अगर देखा जाए तो रेशो बच्चों का निकल के आ रहा है जिन्होंने करे हैं, ठीक है, जिनके सिक्सटी सेवेंटी परसेंट से ऊपर गए, क्योंकि उनके पेपर टू में शायद उन्होंने स्टार्ट पेपर टू से करा था तो उनका पेपर टू में अच्छा हुआ होगा और थोड़ा बहुत सपोर्ट उन्हें पेपर वन से थर्टी क्वेश्चन, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन इस तरह से मिला होगा। लेकिन मोस्टली जो बच्चे हैं उनके ट्वेंटी फाइव से नीचे ही करेक्ट हुए हैं। मैक्सिमम प्रॉब्लम पेपर वन की आई है, मानते हैं, लेकिन इसके साथ में एक सबसे बड़ी बात ये है कि अब हमें ये पता है कि एनटीए बिल्कुल डिफरेंट एंगल से क्वेश्चन पूछेगा। तो अब जो आप इस समय जो आपको फोकस करना चाहिए, कट ऑफ कम जाएगी लेकिन इतनी कम नहीं जाएगी, इतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। I hope one percent to three percent, इससे ज़्यादा कम नहीं हो सकता है। इवन सभी सब्जेक्ट के लिए बोल रही हूँ, one percent to three percent, इससे ज़्यादा कम नहीं होगा गाइज, ठीक है। तो आप बिल्कुल होप मत छोड़िए। आप ये मान के चलिए कि सपोज़ अभी आपने जो दिया था, अभी आपने दिया था, ठीक है, अगर आप अभी वन वीक केवल फ्रस्ट्रेट होकर के निकाल लेते हैं या वन मंथ निकाल लेते हैं तो यकीन मानिएगा ये समय आपको बहुत पीछे ले जाएगा। तो आप उससे मच बेटर है, आप एक काम करिए, इस समय से मॉक टेस्ट स्टार्ट कर दीजिए। मुझे मालूम है कि आपको लगेगा कि मैं क्या बोल रही हूँ, लेकिन मैं सही बोल रही हूँ, बिकॉज डेली डेली अपने आप को चेक करेंगे तो आपको एक नयापन फील होगा। उसके साथ में अभी हो सकता है कि बहुत जल्दी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें डिले हुई हैं। एनटीए ने खुद को इम्प्रूव करने की कोशिश की है, आई थिंक, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अभी जैसे आपका आंसर की आया है प्रोविजनल, है ना, और कल तक मैं समझती हूँ कि आप लोगों को इसका फाइनल आंसर की भी अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है, और फिर उसके बाद थ्री फोर डेज़ में आपके रिजल्ट्स भी घोषित कर दिए जाएंगे। तो ये मान के चलिए कि अगर आप इस समय होप छोड़ रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि बहुत जल्दी आ सकता है और जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगी। तो आप ये मान के चलिए अगर प्रिपरेशन से आप अलग हो रहे हैं तो आपकी जो अभी तक की पढ़ाई है वो ख़राब हो जाएगी, और जो जैसे ही नेक्स्ट आपका वैकेंसी का फॉर्म आएगा तो फिर आप उस समय एकदम से जल्दी जल्दी पढ़ाई करेंगे तो एनालिटिकल स्टडी नहीं कर पाएंगे। तो अभी एक काम करिए, अभी तक जितनी भी शिफ्ट के पेपर हुए हैं मेरे कहने पे एक बार उन सभी पे नज़र फिर से करिए और उनको प्रिपेयर करिए, उनके बारे में समझिए, उसमें क्या-क्या चीज़ें थी, उन्हें रेडी करिए। देखिए पी वाई क्यू एस ही हमें हेल्प करते हैं, अच्छे से हमें गाइडेंस मिल जाती है। आप किसी की भी वीडियो देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ मुझसे पढ़िए किसी से पढ़िए, नहीं, आपका जहाँ आपको जहाँ समझ में आता है आप वहाँ से पढ़िए, जिस टीचर से समझ में आता है। ऐसा नहीं होता कि एक टीचर से सभी को समझ में आता है, हो सकता है आपको किसी और तरीके से समझ में आता हो, तो आप वहाँ से पढ़िए, ठीक है। तो मेरा मेनली पर्पज़ ये था बताने का कि कट ऑफ कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन आप अपनी प्रिपरेशन में लगे रहिए। अगर आप श्योर शॉर्ट बिल्कुल आपको लग रहा है कि हाँ बिल्कुल आपका क्लियर ही है, ठीक है, सपोज नेट है हो रहा है आपका, जे आर एफ नहीं हो रहा, तो जे आर एफ के लिए करिए, लेकिन प्रिपरेशन करते रहिए, बिकॉज अभी आपका वो टाइम है, गोल्डन टाइम है कि इस समय अभी अभी आप एग्जाम से फ्री हुए हैं, है ना, और जिन लोगों ने पहले दिए थे उनकी भी प्रिपरेशन तो पहले से थी, तो आप इस समय दोबारा लगे रहिए, क्योंकि फॉर्म आ जाएंगे फिर उसके बाद पैनिक होते हैं, एग्जाम होने वाला है, एग्जाम होने वाला है, ठीक है, क्योंकि ओमिक्रॉन की वजह से अब की बार इतना लॉकडाउन नहीं होने वाला है जैसे कि पहले हुआ था, तो इस बार एग्जाम पोस्टपोन नहीं होंगे, ठीक है, इस बार एग्जाम पोस्टपोन नहीं होंगे, तो प्लीज़ कोई भी ये पैटर्न मत फॉलो करिएगा कि दो साल से ऐसा हो रहा है तो अभी भी ऐसा होगा। ऐसा ना हो जाए कि सडनली फॉर्म आ जाए, क्योंकि पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था, फॉर्म आए थे और मार्च अप्रैल में हमारे एग्जाम होने वाले थे, है ना, सभी स्टूडेंट्स के होने वाले थे, लेकिन फिर क्या हुआ, वो डिले हो गया पोस्टपोन होने की वजह से। बट अब की बार ओमिक्रॉन का चांस ऐसा नहीं है, बिकॉज इसमें कोई डेथ रेट नहीं है, तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है कि एग्जाम पोस्टपोन होगा। तो मैं पूरी तरीके से आप लोगों के साथ हूँ और यही कहूँगी कि wish you all the best. अगर नहीं भी हो रहा है या हो भी रहा है, जो भी है, आप आगे के लिए अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिए, आगे होप बनाए रखिए और कंटिन्यूसली एफर्ट्स करिए, बिकॉज एनालिटिकल वे में पेपर आ रहा है, लेकिन प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसे गिव अप मत करिए, क्योंकि इतनी दूर तक चल के आए हैं और फिर उसके बाद में अगर आप छोड़ देते हैं तो आपकी पूरी मेहनत जो है ना वो बेकार हो जाएगी, ठीक है। तो मुझे लगता है ज़ीरो से स्टार्ट करने से बेटर है कि आज आप टेन पॉइंट पे हैं तो प्लस उसमें करके चलिए। सपोज़ आपके मार्क्स अगर टेन टेन तक आपने गेन कर लिए तो और कितना आपको चल रहा है, सपोज ट्वेंटी तक आपको गेन करना है, ट्वेंटी मार्क्स और चाहिए थे तो ट्वेंटी मार्क्स टेन मार्क्स का और एफर्ट करना है। तो उस चीज़ को होप बना के चलिए। क्या आपने, क्या आप, आपके रिवीजन में प्रॉब्लम थी, क्या आपके टाइम में प्रॉब्लम थी, कहाँ पे प्रॉब्लम थी, वो आप बेटर समझ पाएंगे। उस एनालिसिस करिए, अपने शिफ्ट के पेपर को देखिए। फ्रेंड्स, जिस भी टॉपिक में आपको इश्यूज आ रहे हैं तो देखिए यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स हैं, ठीक है, सभी आप खोलेंगे तो आप देखेंगे काफ़ी सारे लोग हैं, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं अवेलेबल, जो कि आपको काफ़ी अच्छे तरीके से उन टॉपिक्स को क्लियर कर देंगे। आप, आपको बस ये देखना है कि आपको क्या करना है, गिव अप करना है, पढ़ना है या रोना है। रोना है, एक महीना बर्बाद करना है, दो महीना बर्बाद करना है, या फिर नहीं अभी से शुरू करना है, और जिससे कि आपका जो है जे आर एफ और अच्छे परसेंटेज स्कोर के साथ में आप भी रैंक वन होल्डर बन के आए। तो अभी आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आप यहाँ तक की जर्नी अपनी तय कर चुके हैं, अब आगे आपको क्या करना है, ठीक है। तो गाइज देखिए, इसीलिए हमेशा जे आर एफ जो होता है वो सिक्स परसेंट होता है, और खैर जो बातें आई थी ट्वेल्व परसेंट होने वाला है वो तो कुछ नहीं होने वाला है, वो केवल ऐसी बातें कही गई थी जिससे कि बच्चे खुश हो जाए। मिस गाइडेंस थोड़ी रहती है, ये पॉलिसी होती है थोड़ी सी लोगों की कि बच्चों को खुश कर दिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। हम भी जानते हैं, हम इस लेवल पे हैं कि अगर हमें कोई मिसगाइड करेगा तो हम समझ सकते हैं कि वो हमें मिसगाइड कर रहा है। तो बस इतना ही है आपके लिए कि बिल्कुल जोश के साथ में लगे रहिए। ऐसा कुछ नहीं है कि ये एग्ज़ाम नहीं हुआ है या नहीं निकला है तो अभी नहीं निकलने वाला है, बहुत टाइम है गाइस। अगर आप अभी भी मेहनत करते हो, फॉर्म आता है उसे फिल करते हैं, तो डेफिनेटली मैं श्योर कहती हूँ कि आपका बहुत अच्छे से निकलेगा। जिसे निकालना है वो कभी गिव अप नहीं करने वाला। तो बिल्कुल बने रहिए, वीडियो को देखते रहिए, अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। जल्दी आपको अच्छे वीडियोस भी मिल जाएंगे जिसमें आपको टॉपिक मिलेगा एनालिटिकल 360 डिग्री व्यूज़ के साथ में, उसका हर एक चीज़ आपको बताया जाएगा कि उस पर क्वेश्चन कैसे बन सकता है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। और इतनी सारी वीडियोज़ को लाइक सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स, और I hope all you are well. ऐसे ही मुस्कुराते रहिए, अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए, बने रहिए हमारे साथ।